तो मेक सब इंडिया में आ चुका है एंड आए हुए कापी टाइम हो गया जो काम हमारे मोटा भाई नहीं कर पाए जियो नहीं कर पाए वो वी कर गए Warner Brothers Discovery is now available on Vodafone Idea मैं सची बता रहा हूँ बहुत तगड़े नशे कर रहे हैं Vodafone Idea वाले तो बंडर इन से 5G लाँच नहीं हो रहा है साले नशे ही किये जा रहे है अपने को बंडल OTT प्लैटफॉर्म एक ऐसा प्लैटफॉर्म जो आपको Multiple OTT एक ही प्राइस पे Discounted प्राइस पे आपको दे देता है अपने पिछले दिसमबर में घुसा है लेकिन हमें पता भी नहीं चला कि इन सब को देखके Vodafone Idea ने भी अपनी सर्विस दिसमबर 2023 में लाँच कर दी थी किसी को इस बार में घंटा पता नहीं यह आपको Vodafone Idea के एप पे भी देखने को नहीं मिलेगा जी हाँ Vodafone Idea ने भी अपनी Bundle App Services लाँच की थी जिसमें काफी सारे फॉल्ट हैं लेकिन उससे पहले हमारे Bundles की बात कर लें Introducing to you Share Crew यह OTT Sellers हैं जो अपनी Services Telegram और Instagram पे देते हैं वाईसे तो यहाँ पे सब कुछ अवे लेबल है Amazon Prime Video चीप में अवेलेबल है YouTube Premium, Discovery Plus, Netflix Sony Live, Disney Plus, Hotstar और Crunchy Roll इनके पास सब कुछ अवेलेबल है काफी चीप प्राइसेस में अभी सबसे best offer Gio Cinema Premium का चल रहा है जहाँ पे आपको साल भर का Gio Cinema Premium सिर्फ 199 रुपीस में मिल जाएगा यह trusted हैगी नहीं उसके tension मत लो deal मेरे through होगी like आपके पैसे और आपके effort सिक्योर रहेंगे कोई भी problem आती है आप Hollywood blog बस से इंडिया पे contact कर सकते हो जिसका मनदब यह है कि आपके साथ scam नहीं होगा मेरी तरफ से certified है इसक्रिप्शन में इनके instagram पेज और telegram पेज दोनों की link मिल जाएगी आप check out कोई सकते हैं देखो जैसे एटल के पास एटल extreme है Gio के पास Gio TV है वैसे ही Vodafone Idea के पास है Vodafone Idea Movies and TV मुझे याद है आज से एक दो साल पहले यह बहुत ही खतरनाक service होती थी सारे ही लगभग platform यहाँ पे available थे जो आजकल के basic recharge होते हैं जैसे 239 वाला सबसे basic recharge है सबको करवाना बढ़ता है उसी में आपको Lawrence Gate Play जैसे services मिल जाती थी लेकिन Vodafone Idea के बुरे दिन चले अब यह एक limited app बनके रह गया अगर आप इनके plans वाले section में जाएंगे तो कोई plans दिखा ही नहीं रहा है लेकिन कल मुझे fire tv stick पे scroll करते करते इनका app मिला जो पहले available नहीं था टीवी के app पे तो अलग ही दुनिया चल रही है वी आई movies औं टीवी का जो android वाला app है एक दम कंगाल है कुछ नहीं उस पे लेकिन fire tv stick वाले पे सब कुछ है और फिर उसी app से एक plan show हुआ जो कि what a phone idea ने जियो को compete करने के लिए December 2023 में ही release किया था चुपचा कोई promotion नहीं गी पूरे internet पे इसका सिर्फ एकी article है वैल ये एक महीने का plan है जहाँ पे 202 रुपे में आपको Disney Plus Hot Start Sony Live चोपाल और बाकी फालतू के app थे लेकिन मैं देखके हरान हो गया यहाँ पे Warner Brothers Discovery भी है एता मतलब कमाल ही हो गई जी Warner Brothers Discovery का content available है वी आई पे जबसा मुझे लगा था लेकिन basically मैंने figure out कर लिया कि यह शायद नदान ही है coding करने वाले की और यहाँ पे हमको Discovery Plus देखने को मिलने वाला है और बुरा लगा कि Lawrence Gate Play भी इस plan में involved नहीं है यह plan आपको Vodafone Idea के app पे show ही नहीं होता है वैसे इस plan का नाम है VIMAT Pro Vodafone Idea Movies and TV Pro अब देखो मुझे personally लगता है कि Airtel का जो 148 वाला plan है न वो best यह होगा भी same price पे कहीं कहीं acceptable है और Watcher और OTT Play दोनों के plans काफी जादा महंगे हो गए भोलनेने का आप कोई फायदा नहीं तो वहाँ पे Vodafone Idea एक better option बन जाता है क्योंकि यहाँ पे Disney Plus Hotstar offer किया जा रहा है मुझे पता भी नहीं कि यह काम करेगा की नहीं करेगा पूरे इंटरनेट पे details ही नहीं है Customer Care को पूछना पड़ेगा मतलब अगर आपको यह plan subscribe करना है तो यह जो link show हो रही है सर्फ यहीं से कर सकते हो और कहीं से भी यह plan आपको show तक नहीं होगा वैल आज की वीडियो में इतना ही मैं ट्राइ करूँगा कि मैं आपके लिए OTT में बेस्ट दिल ला पाऊं मतलब यार कब तक piracy करोगे You gotta pay for the content you love And believe me तुम दंग रह जाओगे जब तुम share crow की prices सुनोगे तो टेलिग्राम या इंसाग्राम पे उन्हें contact ज़रूर कर लेना डिस्क्रिप्शन में लिंक है And you know मैं personally कह रहा हूँ तुम इन पे trust कर सकते हो अब इंसाग्राम पे Hollywood ब्लोग बसे इंडिया को follow करना मत भूलना क्योंकि वो ही असली सकते है